इस पहले दरवाज़े को देख के मुझे लग़ रहा कि यहागा सिंचन और चॉप ने दुबारा में यहाँ चैलेंज यहां पर बनाए होगा मगा शाइ सिंचन और चॉप को पत órust कंमा सुन पते को पते निरें लिए को सारी के सारा ranking से का लियर कर सकता हूं और अभी तक मैंने के विए है। अरे यहाहमदेया但 यहाहरा चैन्ज पेहले वारा accurateネसे का भी जाद है। क्यों भार सिंचन इसमें ऐसा किया है? अरे, आ ढाँतर हम लोग आपको नहीं पिताएगा है उम्मा सारा के बारे डर्मा सारा के पीछी है इस वाले डर्मा सारा डर्मा बांके पीछी सारा का सारा राज चुपाओ expert तो फिर मैं काम को गताओ को रासको खुदी देख लेता हूं तुम लोग तुम मुझे बता होगा नहीं हामेद है आप चीटिंग मत करा हम्दा आपको दर्वाजों के पीछे रुकना था आप यहां पर क्यों आगा यार चौप यह वाला चैलेंज तुम लोगों ने मेरे लिए बनाया या फिर अपने लिए बनाया है अच्छा चलो ठीक है मैं इन वाले दर्वाजों के पीछे नहीं जाता हूं मगर इन वाले दर्वाजों के पीछे आखर ऐसी क्या चीज है और यहां पर मुझे एक दर्वाजा नहीं दिख़ाय दे रहे हैं यहां पर मुझे 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 दर्वाजे हैं तो फिर तुम लोग मुझे बदाओ कि इन वाई दर्वाजों के पीछे क्या है? अरे मैं इन दर्वाजों के पीछे हम लोग की आर्मी है यार? तो फिर मैंने करना क्या है? अगर मैं सामने देखूंगा ने तो फिर मैं अपनी आर्मी को खड़ा कैसे करूंगा मुझे क्या पता कि मेरी आर्मी ने किसको रिफीट करना है अगर मैं बहुत तो सोचने माली यार अच्छा चलो ठीक है तुम लोग बोलते हो तो फिर मैं यहां पर अपनी आर्मी को खड़ा करता हूँ मुझे है गाइस बिलेब ही अभी तक पता नहीं के दर्वाजे के दुसरी तरफ है क्या चीज़ यहां पर सिंचन और चॉप ने थोड़े से गेट को बना के रखा आए बरके थोड़े से ने सिंचन और चॉप ने यहां पर एट डोर्स को लगा है अब इन वाए डोर्स के अंदर होगा क्या है यह आम लोग को नहीं बता हम लोगने भी आपहे चैलेंच को एंपॉसिबल परना है मेरे वाले चैलेंज़ देंपॉसिबल नहीं होते वो मुशकल हो थैं तो मैं तुम लोग को क्लियर करके दिखाया और तो यसब चीनल करने काशना लीगा की लास्ट है अरे मैं नहीं बताएंगा मापको यार यह कैसी चीज है आप लोग देख रहों कि आगाई यह मुझे कोई ARBS का यूनट तो नहीं लग रहे हैं नहीं आगाई यह अर्मी को खा जाएंगे अरे मैं नहीं बताएंगे अपने आर्मी खड़ी का कि अपने यूनट को यहां तक पह दिखाँगा तुम लोग को और तुम लोग के इन वाले पत्तों को भी मैं मार दूंगा अरे यहां हम्दा यह पत्ते नहीं हैं यह मॉंस्टर प्लांट्स हैं बताता हूं मैं तुम लोग के मॉंस्टर प्लांट्स को भी बताता हूं तुम लोगों ने गेट के पीछी यहां मैंने अपने यूनिट को यहां पर खड़ा करना है और फटा फटा से मेरा यूनिट यहां पर पहुंच जाएगा मगर आगाई जितने यह देखने में असान लग रहा है ना उतना ही यह सच मुछ में मुश्किल है सिंचन और चौक मुझे दर्वाजे के पीछे जाने नहीं दे रहे मैं चुपके से देखता हूँ कि आखर यहां पर है किया तो यार गाई यह आप लोग देखो लगबग एक हजार एनिमल स्पॉनर इन लोगों ने लगए मैं अरे या हम्दे आप मत देखो हा मैंने तो कुछ भी नहीं देखा वैसे आगाई आप लोगों ने कुछ देखा क्या नहीं देखा ना नहीं देखा सेंचन हम में से किसी ने कुछ भी नहीं देखा है हम लोग बस सिर्फ और सिफ यहां पर इस वाले बॉक्स को देख रहे हैं और साथ में सबसे तेज यूनिट कुन सा है? सबसे तेज तुझा आगाइस मेरे पास वाइट टाइगर है. टाइगर की स्पीड बहुत ही जादा तेज होती है. और टीरेक्स भी है मेरे पास. तो हम लोग वन बै वन अपने आर्मी को टेश करेंगे. सबसे पहले मैं यहाँ पर टीरेक्स खड़ा गरता हूँ. और मेरे टीरेक्स कोई ऐसा वैसा टीरेक्स नहीं है. यह जोंबी टीरेक्स है. जो कि काफी जादा खताना कोने वाले है. सिंचेंगे प्लांट्स मी मुझे जोंबी इस की तरह लग रहे है. और हम लोग का टीरेक्स भी जोंबी टीरेक्स है. जोंबी टीरेक्स तुम्हें एक काम करो. फटाफ़से सामने जाओ. और सामने वाले बॉक्स को तोड़े बिना तुम्हें वापस नहीं आना. तुम्हें करना होगा. टीरेक्स तुम्हें करना होगा. गया MAR,OW GUYS, HOM लोग T-REX आगे की तरफ जा रहें अब भी तक यह तख बहुत हैशनcü पीड में जा रहे है DIE होप कि यह रुखे का Mosit Whoo नहीं को रुकना नहीं है तुमेड UHTNES की 소개 हाना कोई भात नहीं फिर भी रुह रागे की तरफ जा रहे दुबारा है HTS की शील इसको लगे मगर ये फिर भी आगे की तरफ जा रहे है और ये में क्या देगो टैटनव वान इसको पकड़ लिया मगर ये फिर भी आगे की तरफ जा रहे है मगर यहाँ पर आके मर गया काफी मुश्किल आसता है कुछ और सोच ना होगा हम लोग को अरे आहां मैं ये वाला चैलेंज तो इमपॉसिबल है हाँ ये ओई ना बात अभी तुम लोग लाइन पर आयो ये वाला चैलेंज वाके मैंइ इमपॉसिबल है अरे इंपॉसिबल नहीं है, मुझे इंपॉसिबल है, मैं अकेले यहाँ पर अपनी आर्मी को नहीं मरवाऊंगा, तुम लोग भी मेरे साथ पार्टिसिपेट करोगे, और जिसका भी यहाँ पर एक पॉइंट पहले हो गया वो जीत जाएगा, अरे मैं यह बात हो तो फिर में तुम लोग के यह तीन नूबड़े यूनट कैसे जीते हैं, गोरु यहाँ पे इस वाले मंकी ने इसको पकड़ दिया और इसमें मंकी को मार दिया, उपर स्कुईट भी घूम रहा है, और बाकी तो यहाँ जहाँ पर चोटे मोटे यूनट से जाला दिकत नहीं होगी, अरे बिचारे का गोरु नीचे गर गया, और यह लोग मुझे बोल रहे थे, कि मैंना यहाँ पर एक यूनट खड़ा करने है, अरे वे एक यहाँ आप दस यूनट खड़े करो फिर भी हार्च हो गया, यह होई ना बात, अभी मैं यहाँ पर दस यूनट को खड़ा करूँगा, अरे याँ हामला मगर अभी यहाँ पर मेरी बारी, अचा ठीक है सिंचन तेरी बारी है, मैं देखता हूँ कि तू क्या करता है, अरे याँ हामला मैं तो लाइन से अपने तीन ब्राचस रोट का खड़ा करूँगा, हाँ वैसे सिंचन यह वाले ब्राचस रोट 10 घंटे लग और आप लोग देख रहे हो, यह वाले प्लांट्स आप लोग देखो याँ गाईज यह वाले प्लांट्स काम कर रहे है, बे यार गाईज यह तो सच मुछ में काम कर रहे है, ऐसा कैसी हो सकता है, मुझे लगा था कि यह सिंचन और चॉप की आर्मी को भी खा रहे है, बे य यह लोग तो अटैक भी करते हैं और कुछ जादे खतना का टैक करते हैं लेकिन अभी आगाई यहां पर आ चुकी है मेरी बारी तो मैं अभी आप लोग को बताता हूं अपना प्लैन सिंचनो चॉप ने मुझे बोला कि मैं यहां पर 10 उनिट को भी खड़ा कर सकता हूं अरे ब यह सिंचन मेरे पास भी पांडाज हैं अरे यहां मगर इनको देखके मुझे एक बात याद आ गई कौन सी बात सिंचन अरे यहां हम लोगों यह सनो कैसा के उपर कब्जा तो कर लिया मगर यहां हम यह सोच था किस तरह वापस लेंग अभे या चॉप क्या याद करा दिया बबर शेर का तुने क्यों याद करा दिया चॉप अरे मैं लाइन कैसा किस तरह लेंगे या आप लोगोंने लॉइन किंग और ब्लैक मॉंस्टर लॉइन वाला वीडियो तो देखा होगा यहार बीस के अंदर लॉइन आ चुके हैं वो रहा गाइस वो कोई ऐसे वैसे पांडा अगे निकल गया मगर यह में का देखो ऑपांडा भी मर गया चोटे युनिट की बस की बात नहीं है अरे या यहां भी मेरी बारी ने तुम लोग रहने दो मैं सवाली बात को मानने के लिए तयार की यह वाधा चैनल नहीं है क्योंकि आज मैंस को क्लियर करने वाला का इंडोरेक्स और मेरी आर्मी का टैक्रक्स खड़ा होगा अरे बड़ टैक्रक्स तो मुग के अंदर से फ्लेम निकालते यह तो चीटिंग यार देखो बाइच चीटिंग वीडिंग कुछ भी नहीं है यह तीनों के तीनों मेरे कस्टम इनट से हों मैं बहुत मुश्किल से को खरीद के लेकर रहा हों मैं तो अपनी इस वाली आर्मी को ट्रय करूंगा अरे आ अमने मां कई हम लोग के यहां पे नॉर्मल युन्ट मुझे तुम लोग के यहां पर दिखाई दे रहे हैं यह तो सच मुझ में कुछ ज़्जाद है नॉर्मल यूनिट हैं अरे यहां कोई ARBS के नहीं है तो मुझे भी आर गाइज यहां पे ख़दाना का आर्मी खड़ी करनी होगी मुझे अपने स्पांस और इंडॉमिनस रेक्स और टैक रेक्स से काफी जादा उमीद है मगर आगाज साथ मुझे आप लोग का सपोर्ट भी चाहिए होगा तो फटा फट से जागे वीडियो को लाइक है के चैनल को सब्सक्राइब कर देना और बैल वाले नोटिफिकेशन को अल पर प्रस कर दो अभी इस गो के अंदर आगाज मैं अपना चैनलेंज क्लियर करकी रहूंगा क्योंकि अभी क्य अब लोग को तो पता होगा जब लोग अपनी थोड़ी सी और भी खड़ी करने वाला हूं अब बस करो और क्या खड़ा करोगा यार दिखाता हूं तुम लोग को अभी दिखाता हूं तो याई गाइज अभी आप लोग देखें कि मेरी आर्मी यहाँ पर रेडी हो चुकी है जिसके अदर स्टरेफोस मेरे 8 उनट है सिंचन के यहाँ पर आठ दर्वाजे है और मेरे यहाँ पर आठ यूनट है जिसके अदर मेरे यह वाला ब्लेक टीरेक्स जिसका सर थोड़ा सा वाई टेम अगर चलता है साथ में मेरे पास यहाँ पर सनो टीरेक्स है जिसकी पावर्स का तुझा याई आप लोग को पता होगा और इसी के साथ मेरे पास यहाँ पर तीन चोटे यूनट जिसके अंदर वेल कीप्ट ए और सेंटर में मेरी आर्मी का बॉस इस्पायासोरस यहां पर इंडोरेक्स खड़ाओ है जिसको हम लोग इंडोर्मिनस रेक्स भी बोलते हैं और सबसे जादा ओपी यह टेक रेक्स जो के आर्क का युनिट है काफी जादा सोच समझ के मैंने अपनी आर्मी को खड़ा किया है गाइज अभी हम लोग जीत जाएंगे लास्ट चांस है हम लोग के पास और हम लोग जीत जाएंगे मैं बस यह चाहता है कि मेरी आर्मी नीचे ना गरे अगर तो मेरी आर्बी नीचे नहीं गिरी ना तो फिर ये लोग जीत जाएंगे जीतने के लिए मेरे पास सिर्फ और सिफ एक चांस है अगर आपनों को लगते है के मेरे ये वाली आर्बी यहाँ पर जीत जाएगी तुम लोग इस वाले प्लांट ने मेरे टकरक्स को तो मार दिया प्लांट्स तुम लोग के काफी जादा क्वाणा के मुझे अच्छे लगे लेकिन अग्रे तबाद आप न मेज़्ेदा रहा तो और ढम करते हैं झाल झाल